हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम हो गया आपका Rubykajaha reyal vlog में। तो देखिए, काम करते करते ज़्यादा टाइम हो गया था, दो बज गए थे, तो मैंने खाना नहीं बनाई थी, बनाने जा रही थी पर मेरे हस्बैंड ने बोले कि मत बनाओ, रहने दो, जब टाइम ज़्यादा हो गया है, बाहर से खाना मंगा लेते हैं। तो बाहर से खाना मंगा लेते हैं और थोड़ा सा चिकन मैरिनेट करके रखा हुआ था तो मैंने फ्राई कर दी थी और थोड़े से पापड़ बना ली थी। तो ये सब लोग खाना खा रहे हैं। खाना खाने के बाद हम लोग को जाना है गोवंडी, क्योंकि आज होली है और शब बारात भी है, तो दोनों छुट्टी है, तो हम लोग को जाना है गोवंडी जा कपड़ा लेने के लिए। तो ये देखिए हम लोग जा रहे हैं। <laughs> तभी हम लोग जा रहे हैं गोवंडी। अभी तीन बज रहा है और हम लोग को फिर जल्दी वापस भी आना है, क्योंकि आकर खाना भी बनाना है, क्योंकि आज भी फातिहा दिलानी पड़ती है। तो ये देखिए हम <clears throat> हम लोग मार्केट पहुंच गए थे। मेरे हस्बैंड हम लोग को छोड़ दिए थे और वो अपने दोस्त लोग के साथ चले गए हैं, जो उनके यार दोस्तों उनके साथ में चले गए हैं। और ये देखिए मैं लहंगा देख रही थी, पर ये लहंगा मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था, इसमें बहुत सारी कढ़ाई भरी थी। और ये देखिए ये दिखा रहा था, तो ये तो मुझे बिल्कुल एक, एक परसेंट भी नहीं अच्छा लग रहा था। बस मैं ऐसे ही देखने के लिए गई थी कि मतलब यहाँ पे क्या रेट चल रहे हैं, क्योंकि फिर दूर जाना पड़ेगा बम्बई साइड में, तो वहाँ पर जाने में टाइम लगता है। फिर मेरे पास छोटा बच्चा भी है, इसलिए मैं सोची थी कि यहीं पे मुझे अच्छे दाम से मिल जाए तो मैं यहीं पे ले लूँगी, पर नहीं मिल रहा था। फिर भी मतलब मैंने ये देखिए ये भी लहंगा है और ऊपर की कुर्ती ऐसे गोल फ्रॉक की तरह है। और ये सारे ड्रेस देखिए कितने खूबसूरत खूबसूरत है, पर सारे पुराने डिज़ाइन अभी नया कुछ नहीं आया है। तो बोल रहे थे कि दस तारीख के बाद मतलब आएंगे पंद्रह तारीख तक, तो सब नए नए पैटर्न आएंगे। तो बोली ठीक है, तो मैं दस तारीख के बाद ही आती हूँ। तो यहाँ से मैंने ज़्यादा कुछ नहीं, बस तीन चार सूट ले ली हूँ और कई दुकानों में ढूंढी मैंने, पर वैसा चीज़ मुझे नहीं मिला जो मुझे चाहिए था। तो देखिए हम लोग की शॉपिंग हो गई है और ज़्यादा कुछ नहीं लिए थे हम लोग। तो ये हम लोग यहाँ पे अपने हस्बैंड का इंतज़ार कर रही हूँ मैं, बोले तो यहीं पे खड़े रहना। तो ये मुझे एक भैया दिख गए थे भेल वाले, भूख भी लगी थी, तो ये स्नैक के तौर पे मुझे अच्छा लग रहा था देखने में, तो मैंने बोली ये भेल बना कर दे दो मुझे, तो मैं भेल बनवा रही हूँ। और ये तो ये देखिए ये गोवंडी का डंपिंग वार्ड है, शायद डंप डंपिंग वार्ड ही कहते हैं। तो ये ब्रिज के पास मैं खड़ी हूँ। और ये देखिए ये यहाँ पे वॉशिंग सेंटर है और ये है बाथरूम, इसको डंपिंग वार्ड कहते हैं। यहीं पे मेरे हस्बैंड मुझे छोड़ देते हैं जब भी जाते हैं साथ में। यहाँ से मैं रिक्शा करके वैगनवाड़ी चली जाती हूँ मार्केट में, और मार्केट करने के बाद मैं उनको फिर से फ़ोन कर देती हूँ। तो देखिए आ गए मेरे हस्बैंड भी आ गए हैं और मेरा भेल अभी रेडी नहीं हुआ है। तो ये देखिए मैं भेल खाते खाते जा रही हूँ रास्ते में। और ये है वाशी का ब्रिज, जो दो मिनट ढाई मिनट का ब्रिज है ये, एकदम फास्ट चलते हैं तभी भी, बहुत बड़ा ब्रिज है ये। और देखिए वहाँ तक मेरा <laughs> हाथ नहीं पहुँच रहा है क्योंकि मुझे मोबाइल बाहर निकालने में डर लग रहा है कहीं गिर ना जाए। तो ये देखिए कितनी बड़ी मतलब ये समुंदर है। और ये पीछे का देखिए पूरा पानी पानी भरा हुआ है और साइड से कुछ काम भी चालू है। तो ये है वाशी का सीन, वाशी ब्रिज।
और मोबाइल ऐसे कड़कड़ कड़कड़ हिल रही है कि मतलब थोड़ा सा भी अगर वो हो जाए तो फिर मोबाइल ही नीचे गिर जाए तो फिर मुझे डर लगने लगा था, इसलिए तो फिर वापस से मोबाइल को अंदर कर ली थी। और ये शीशे खोल के मैं ये वीडियो बना रही थी क्योंकि मुझे ये ब्रिज का सीन बहुत अच्छा लगता है और काफ़ी लंबा है, ये बहुत दूर तक जाता है। ट्रेन से भी दो ढाई मिनट का रास्ता है ये ब्रिज के ऊपर से। तो देखिए अभी ये ब्रिज ख़त्म होने वाली है और बहुत <laughs> फास्ट हम लोग जा रहे हैं क्योंकि मेरे हस्बैंड को कहीं जाना भी है, उनका फ़ोन आ गया था तो बहुत फास्ट लेकर के जा रहे हैं, उनको जो टाइमिंग दिए हैं पहुँचने के लिए। तो <coughs> तो देखिए हम लोग घर पे पहुँच गए थे, चाय वाय पिए, थोड़ा आराम किए तो अभी शाम हो गई तो खाना बनाने का टाइम भी हो गया था, फातेह दिलाना था तो मुझे खाना नहीं बनाना था तो फिर ये लड़के लोग से ही बोल दिए थे कि फातिहा का खाना है तुम लोग ही बना दो। तो कोई प्याज छिल रहा है, कोई लहसुन छिल रहा है, फिर मतलब ज़्यादा कुछ नहीं, दाल चावल और चिकन और थोड़ा सा हलवा बनेगा फातिहा करने के लिए। तो ये देखिए ये मेरे देवर है, ये फातिहा कर रहे हैं क्योंकि साढ़े आठ बज गया था तो फिर नमाज़ का भी टाइम था, हो गया था। तो फिर कोई मौलाना नहीं मिलते फातिहा करने के लिए तो ये घर पे ही फातिहा कर दे रहे हैं। फातिहा करने के बाद खाना वाना खाने के बाद सब चले गए हैं मस्जिद पे और मैं हूँ अकेले घर पे। तो देखिए लड़कों ने रोटी बनाई थी, ज़्यादा नहीं बनाई थी, उन्होंने सिर्फ़ चार रोटी बनाए थे, फिर भी अच्छी रोटी बना दिए थे। तो ये रखा हुआ है और ये देखिए हलवा बनाया था मेरे भाई ने तो इसमें से थोड़ा सा फातिहा के लिए निकाल लिए थे और ये इतना बचा हुआ है। और खाना बन के नीचे रखा हुआ है, फातिहा वातिहा हो गया, सब कुछ हो गया है, सब खाना वाना खा चुके हैं। और ये देखिए दोनों बच्चे बैठ के अकेले मोबाइल देख रहे हैं। और ये मेरा बेटा बड़ा वाला परेशान है, इसको भी मोबाइल चाहिए, पर ये फ्री फायर खेलता है, इसके लिए हम लोग इसको मोबाइल नहीं देते हैं। इसकी मोबाइल मैंने छीन के रख दी, स्विच ऑफ़ करके कपाट। तो देखिए बच्चे लोग खेल रहे हैं और ये मैं बाहर का सीन दिखा रही हूँ, बड़ा सन्नाटा सा दिख रहा है बाहर, क्योंकि आज होली भी थी और शब बारात भी है तो कोई नहीं दिख रहा है, सन्नाटा दिख रहा है एकदम। रोड है तो फिर ये मतलब ज़्यादा लोग यहाँ पे चलते फिरते रहते हैं और कुछ लोग वॉकिंग करते हैं। तो ये रोड भरा भरा सा लगता है, पर आज गाड़ियाँ भी ज़्यादा नहीं चल रही है, एक दो गाड़ी आ जा रही है, आज छुट्टी का दिन है इस वजह से। और मेरे यहाँ तो कोई है नहीं, सब जन चले गए हैं मस्जिद में नमाज़ पढ़ने के लिए, तिलावतें करने के लिए। वो सब देखिए कब आते हैं, एक बजे, दो बजे, तीन बजे रात में आते हैं कि कब आते हैं क्या पता। तो देखिए जो कपड़े मैंने खरीद के लेकर आई थी वो ये मशीन कुर्सी पे रख दी हूँ मैंने, ये कल जाएगा टेलर के पास में क्योंकि अब ज़्यादा टाइम नहीं बचा है। फिर इसको गाँव भी भेजना है, इस वजह से इसको जल्दी दे दूँगी मैं सिलने के लिए, तभी जल्दी मिलेगा। और ये देखिए बच्चे, छोटा बेटा मेरा सो गया है और वो सोया नहीं, उसको नींद नहीं आ रही है, वैसे ही लेटा हुआ है। तो अच्छा नहीं लग रहा है, अकेले कोई है नहीं तो घर में, और अकेले मुझे घर में डर भी लगता है, पता नहीं क्यों, ऐसे ही। तो ये देखिए मैं आ गई हूँ किचन में, बस ऐसे ही घूम रही हूँ। ये बेडरूम है, वो बेडरूम है और ये खिड़की खुला हुआ था तो इसको मैं बंद करने के लिए आ रही हूँ।
तो ये देखिए, ये मैंने बर्तन नहीं धुली हूँ, खाना खा के ऐसे रख दिए थे हम लोग ने, क्योंकि त्यौहार के दिन खास करके शब बारात या कोई नियाज़ फातिहा होता है तो मैं रात को बर्तन नहीं धुलती हूँ, कुछ नहीं करती हूँ, इसको ऐसे ही छोड़ देती हूँ। मेरी अम्मी बोलती थी नहीं धुलना चाहिए, पता नहीं कौन किसकी रूह आती है घर में, तो इस वजह से मैंने भी नहीं धुली।
ये देखिए मैं जा रही हूँ इमली भिगाने के लिए। मेरे हस्बैंड इमली का पानी पीते हैं सुबह को काले नमक के साथ में, तो वही मैं भिगाने जा रही हूँ। रात को भिगा देती हूँ मैं इमली को पानी के अंदर और सुबह को उसका रस निकाल के उसमें काला नमक डाल के देती हूँ पीने के लिए। तो उनको गैस गैस के लिए फ़ायदा है, किसी ने बताया था। तो ये देखिए इमली को मैंने इसमें भिगा के रख दी हूँ। और ये देखिए दूध भी इन लोगों ने खुला छोड़ दिए हैं।
तो देखिए यहाँ के सारे काम हो चुके हैं मेरे और अभी रात भी काफ़ी ज़्यादा हो गई है, डेढ़ बज रहे हैं, अभी कोई आया नहीं है। और तो आज हम लोग मार्केट गए थे, गोवंडी मार्केट, इतने महंगे कपड़े हो गए हैं कि कुछ समझ में नहीं आ रहा कि कपड़े ईद में कैसे लेंगे। जो कपड़े दो हज़ार, बाईस सौ, पच्चीस सौ के आते थे वो सीधे छः हज़ार, आठ हज़ार के आ रहे हैं। पर कोई नहीं, इतनी दूर गई थी मैं तो ज़्यादा नहीं, बस तीन चार ड्रेस ले ली मैंने। मेरा दिल ही टूट गया था कि इतनी दूर से आई हूँ मैं और ड्रेस मुझे अच्छे नहीं मिला, जैसा मुझे ड्रेस चाहिए था वैसा कुछ आया भी नहीं था नया। तो दुकान वाले भैया बोल रहे थे कुछ दिन के बाद आओ, एक हफ्ते के बाद में तो नया नया पैटर्न आएगा। तो बोले चलिए ठीक है, लेकिन अब इतनी दूर आई हूँ तो दो चार ज़रूर ले लेती हूँ। तो चलिए अब इस ब्लॉग का एंड यहीं पे करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। अगर ब्लॉग आपको अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए और अपने फैमिली मेम्बर में शेयर ज़रूर करना और स्किप करके बिल्कुल मत देखना। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय बाय, गुड नाइट दोस्तों।